हलो फ्रेंट्स एक बार फिर आपको दोस्ट स्वागत है आपके एपनी उडूब चैनल आई है संसारी मोफ फ्रेंट्स आज की वीडियो सभी स्टुडेंट्स के लिए बहुत ज़्यादा खास होने वाली है जो स्टुडेंट्स UP स्कॉल्शिप के लिए आवेदन करने वाले ह जाया है और वह इस बार वीडियो में अडिमिसल नेंगे सभी स्टुडेंट्स के लिए आज की वीडियो में हमें आप डिसकस करेंगे सो फ्रेंट्स आप इस वीडियो में अंतर तक बने रहेगा इसके साथ है अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करते हुए लेकन को जूरू प्रेस कर लिजे ताकि कॉल्जी यूनिवास्टी एक्जाम इसके साथ साथ सब्सक्राइब से समद्स सभी लेटेशन यूज आपको समय पर मिलती रहे जिया दोस्तों वीएड में एडिमिशन लेने के बाद यदि आपके गिरिजेशन में 55% से कम मार्क्स हुए तो वीएड में आपको सुल्क भरपाई प्रोवाइड नहीं की जाएगी जो इस कॉल्सिप के साथ में आपके फीस रिवर्समेंट आपको बापस दी जाती है तो पर में अभी यहां पर आपको बताने बाला हूँ तो आप वीडियो को भीने स्किप की हुए पूरा देखीगा चलिए जान लेते हैं यहां पर विश्टार से क्या क्या बताया गया है सबसे पहले आप को यहां पर देखने के लिए आप यहां पर वीडियो की बात हो रहे हैं तो आप यहां पर देख सकते होंगे इसके साथ साथ जन्रल ओविसी S.E.S.T. छात्रों को भी फीस पृति पूर्ति अब इस नातक में 55 फीस दी नंबर होने पर ही मिलेगी यहां पर सब सब बताया गया कि जीन इस्टूरेंट्स के मार्स 55 फीस दी से कम होंगे 55 परसेंट से कम होंगे गिरुजेशन में उनको वियर्ड में स्कॉलेशिव के आपके जो फीस पृति पूर्ति होती है वो बापस नहीं की जाएगी गवर्मेंट की फैसले से सभी बर्गों से इस नातक में 55 फीस दी से कम नंबर वाले चात्र फीस पृति पूर्ति से बाहर हो जाएगे यह गवर्मेंट की तरफ से एक वड़ा कदम उठाया गया है जिस से वी SC और SD candidates को 0 सुल्क पर यानि की 0 फीस पर admission नहीं मिलेगा private colleges में इसके साथ सासने colleges को उक्तादिस जारी कर दिये निदेशक वालकर्सन तरफाठी के आदिसों के अनुसार नेजी colleges में SCST छात्र निसुल्क प्रवेस नहीं मिलेगा केवल added इवं राच्गी college में SCST छात्रों को निसुल्क प्रवेस हो सकेगा जो added colleges होंगे इसके साथ साथ जो government colleges होंगे SCST students को केवल इनही टैप के colleges में free admission मिल पाएगा इसके साथ साथ private college में B.A.D.M.S. सामान OVC SCST छात्रों को भी प्रतिपूर्थी को इस नात्रों में 55 फिजदी आंक जरूरी होंगे इसके साथ साथ एदिविएड के लावा हम other courses की बात करें तो यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल ला है जिन course में प्रवेस की योगिता इंटर है यानि कि ऐसे course जिन में प्रवेस लेने के लिए admission लेने के लिए आपको इंटर कंप्लीट होना compulsory होता है यानि कि इंटर के बेस पर आपको admission मिलते हैं तो ऐसे graduation बाले courses में आपको सुल्क प्रतिपूर्थी पाने के लिए 60 फिजदी आंक होना जरूरी है यह यहां पर बताया गया इसके साथ साथ management quota इवन स्पॉर्ट प्रवेस में वीफिस प्रति पूर्थी नहीं दे जाएगी सो फ्रेंड से यह थी यूपी स्कॉल्ट से समबदेत कुछ मैं पूर्ड जानकारी हो मिनित करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी अगरी वीडियो आपको पसंद आई तो फ्लीज इस वीडियो को अपने अधर फ्रेंड से साथ जरू सरके दीजे तक कि अधर स्टुडेंट्स को इसके बारे में जानकारी मिल सके